तो इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि टी आर थ्री से आर थ्री पर एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है और हमें एक स्केलर मिलता है सी जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है और आपका एक्स नॉन जीरो, इसका मतलब क्या होगा, सी इसका आइगन वैल्यू है। तो सी किसी भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन या मैट्रिक्स का आइगन वैल्यू कब होता है, C is an eigen value. C आपका आइगन वैल्यू तभी हो जाएगा जब क्या हो जाए, if only determinant of T minus C into I is equal to आपको जीरो मिले। तो मतलब ये क्या है, ये आपका एक थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है जिसका डिटर्मिनेंट क्या है, जीरो है। अगर इसका डिटर्मिनेंट जीरो है तो ये तभी पॉसिबल होगा जब इसका जो रैंक होगा इसके ऑर्डर से कम हो जाए। इसका रैंक इसके ऑर्डर मतलब थ्री से कम मिलना चाहिए। अगर इसका रैंक थ्री से कम मिलेगा तो हमें क्या पूछा गया है कि इनमें से इसका रैंक क्या नहीं हो सकता। तो क्लियरली यहाँ पर हमें पता चल रहा है इस मैट्रिक्स का रैंक थ्री नहीं हो सकता। तो डी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा।